Hello my dear students, how are you all. So चलिए, कहानी की शुरुआत होती है कहाँ से? कहानी की शुरुआत होती है ट्रांसमिशन मीडिया से। सो, इस क्लास में हम लोग Guided Media के बारे में बात करने वाले हैं। सो, यानी कि हम लोग <laughs> twisted pair cable, fibre optical cable और coaxial cable के बारे में बात करने वाले हैं। तो बेसिकली ये है क्या? तो बेसिकली अगर हम इसकी बात को जानें तो ये आपका सेंडर है, ये आपका रिसीवर भैया है। क्या है? ये आपका सेंडर भैया है, ये आपका रिसीवर भैया है। तो यहाँ से जब आप यहाँ को डेटा भेजते हैं तो जो कम्युनिकेशन चैनल जो आपका यूज़ में आता है वो क्या है? वो या तो तार का सहारा लेकर के हो सकता है या फिर हम बिना तार के सहारे जो है अपने मैसेज को भेज दें। तो कहने का मतलब यहाँ पर कि हम इसी मीडियम के बारे में हैं जो जानने वाले हैं कि तार का सहारा लेकर के Guided Media बोल दिया और बिना तार का सहारा लेकर के यानी कि वायरलेस को हमने अनगाइडेड मीडिया है जो बोल दिया। तो वायर हमारी तीन यूज़ होती हैं। वायरलेस में आप कह लीजिए ये ब्लूटूथ, रेडियो वेव, ये सारी चीज़ें हैं ना, ठीक है। तो यानी कि कहने का मतलब है कि ट्रांसमिशन जो मीडिया है वो तार से विद वायर हम गाइडेड बोलते हैं, विदाउट वायर वायरलेस जिसको हम लोग आम भाषा में बोलते हैं, that is called unguided media, ठीक है। सो बेसिकली हम ट्विस्टेड, कोएक्साइल और फाइबर के बारे में जानने वाले हैं। अब ऐसी चीज़ है कि आपके पास में इनको लेकर के कोई डीप में ऐसा कोई क्वेश्चन आता नहीं है। ओके, तो आपको इसको लेकर के कोई डीप में ऐसा कोई क्वेश्चन आता नहीं है, आ, लेकिन आप लोगों को ये क्वेश्चन आ सकते हैं केस स्टडी में, ठीक है। तो केस स्टडी मैं आपको करा दूंगी, बट करा भी चुकी हूँ, ऐसी बात नहीं है। तो पीसी बीच में स्विच ऑफ हो गया था तो मुझे नहीं पता कि हम लोग कितनी चीज़ें जान चुके हैं, मैं भूल गई, ठीक है। लेकिन हम Guided Media के बारे में बात करें तो Guided Media कहता है कि it is also referred as wired medium, जो मैं बता चुकी हूँ, और बाउंडेड ट्रांसमिशन मीडिया, ठीक है, ये भी एक टर्म है जो याद कर लेना। कहता है कि signals being transmitted are directed and confined in a narrow pathway by using physical link. तो बात सिर्फ इतनी है कि फिजिकल लिंक की बात हो रही है, यानी कि तार की बात हो रही है, ठीक है। तो हमारे पास में इससे अगर फ़ायदे देखें तो हाई स्पीड होता है, सिक्योर होता है, use for comparatively shorter distances के लिए यूज़ आता है, क्योंकि अब इतनी लंबी तार तो आप बिछाओगे नहीं कि मुझे अमेरिका में किसी को मैसेज भेजना है तो मैं अब तार बिछाती फिरूंगी, नहीं, हम वायरलेस यूज़ करेंगे ना, इंटरनेट यूज़ करेंगे हम लोग, है ना। तो कहने का मतलब है कि ये शॉर्ट डिस्टेंस के लिए ज़्यादा सही रहता है और सिक्योर भी होता है। एक स्कूल की बात कर लो, एक मतलब लैन की बात कर लोगे तो लैन के अंदर क्या होता है, तारों के थ्रू ही तो हम इस्टेब्लिश करते हैं हमारे नेटवर्क को, है ना, ठीक है। एक स्कूल है, एक हॉस्पिटल है, इसकी हमने एक एग्जाम्पल ले लिया। ऐसा मत करो अभी क्योंकि तारें गिर रही हैं, हाँ, बड़ी मुश्किल से टाइम मिला है पढ़ाने के लिए।
थोड़ा सा सेटअप चेंज कर दो, तारों को भी गुस्सा आ जाता है। ओके, कहता है कि it is use for creating, मेरी फोटो तो आ रही है, देखो पाँच मिनट यही खा गया, पाँच मिनट के टॉपिक में ड्रामे हो गए काफ़ी सारे, है ना। ओके, सो कहता है कि it is use for creating small computer network. मैंने कहा ना स्मॉल, हाँ तो, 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 तो हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर Twisted Pair Cable के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। मतलब Twisted Pair Cable, तो देखो नाम में काम छुपा हुआ है कि ट्विस्ट हो रखी हैं तारे आपस में, ठीक है। ये क्यों ट्विस्ट हुई हो रखी होती हैं वो मैं बताऊंगी, उसका रीज़न क्रॉस टॉक होता है, रिड्यूस क्रॉस टॉक को रिड्यूस करना। अब इसको देखते हैं, कहते हैं कि it is use for creating small computer network, ठीक है। uh, बस छोटे से अगर नेटवर्क को एस्टैब्लिश करना है। It contain four twisted pair covered in outer shield. ये जो साइड में ये जो आउटर शील्ड आपको दिखाई दे रही है, तो इससे इसको कवर किया जाता है। The twisted pair cable are twisted in order to reduce cross talk. तो मतलब टेलीफोन वगैरह में ये बेसिकली यूज़ होती है। तो अगर हम बात करें इसकी कि जैसे अगर हमने एग्जाम्पल देखा होगा कि बारिश के दिनों में ऐसा नहीं होता था कि हमें पड़ोसी के फ़ोन से, मतलब हमें हमारे फ़ोन से पड़ोसी की बातें सारी सुनाई देती थी, उसके गुसर पुसर जो अपनी सास बहू के ड्रामे या जो भी बातें होती थी, है ना। तो क्या होता है कि डेटा हमारा लीक ना हो पाए, तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसको एक तार से अलग से ट्विस्ट कर देते हैं ताकि हमारा डेटा जो है लीक ना हो पाए। बट इसमें यही एक दिक्कत है, तो स्लो है, ठीक है, तो इसलिए हम इसका यूज़ कम ही करते हैं। These pair are colour coded. कहता है कि R J forty five connector इसके आगे है जो बिल्कुल लगाएंगे तब जा कर के ये कंप्यूटर के अंदर है जो लग पाएगी। कहता है कि it is available in various forms, जैसे cat one, cat two, cat three, ये इसकी वेरियस फॉर्म्स होगी। ऑल्सो uh, ये इसको एक ईथरनेट केबल के नाम से भी है जो हम जानते हैं। तो एक होती है शील्डेड और एक होती है अनशील्डेड। शील्डेड के अंदर ये शील्ड की जैकेट चढ़ी होती है, अनशील्डेड के अंदर नहीं होती है। बस इतनी चीज़ें आपको इसमें जाननी है। आर जे फोर्टी फाइव का जिक्र जो हमने किया था, तो ये ये कनेक्टर होता है, आपने बहुत बार तारों के आगे है जो इसको लगे हुए देखा होगा, है ना। तो R J forty five is a type of connector commonly used commonly used for Ethernet networking. कहता है कि uh, ये आठ पिन का होता है और इसके आगे जो है हम तारों को इस तरीके से कैसे भी जोड़ देते हैं, तो फिर हम अपने जो है अपने लैन को इस्टेब्लिश कर लेते हैं अपने कंप्यूटर वगैरह के पीछे लगा करके, है ना। फिर ये कहता है कि coaxial cable का एग्जांपल बताइए, तो ये टी वी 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 के पीछे है जो लगती है बेसिकली, तो ये होती है, तो ये बड़ी ही सेंसिटिव होती है, थोड़ी सी करने पर टूट भी जाती है, तो हमें इसका बड़ा ही ख्याल रखना पड़ता है। Coaxial cable is a type of copper cable specially built with a metal shield.
It is primarily used by cable T V companies. मतलब जैसे घर वर में जो हम केबल लगाते हैं पीछे उसके तरह ना टीवी के होती है, तो वो यही वाली होती है, कौन सी, coaxial cable. अब फिर बात आती है हमारी ऑप्टिकल फाइबर की, तो ये सबसे महंगी तार है और ज़्यादा दूरी कवर करती है और सबसे ज़्यादा यूज़ में आती है। तो मतलब कह लो कि हम इंटरनेट के लिए इसी का यूज़ है जो बेसिकली करते हैं। आज की डेट में आप कह लो कि हम इसके बिना हम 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 नेटवर्क को, हम इंटरनेट को सोच भी नहीं पाते हैं। तो मतलब कहने का कि हमारा ये सबसे ज़्यादा है जो यूज़ में आने वाली है, कौन सी, ऑप्टिकल फाइबर, ठीक है। इसकी स्पीड भी हाई होती है बट ये महंगी होती है, बट आज के डेट में यूज़ यही होती है क्योंकि डेटा हाई क्वालिटी चाहिए आपको, जल्दी पहुंच जाए, सिक्योर पहुंच जाए, तो इसका यूज़ है जो बेसिकली होता है। तो फाइबर ऑप्टिकल का हम लोग बेसिकली यूज़ है जो करते हैं। इसमें लाइट वेव्स वगैरह होती हैं, ठीक है। एंड अगर हम बात करें इसकी तो देखिए ये इस तरीके से आपको काफ़ी सारी एग्जाम्पल्स देखने को मिल जाए, पानी वानी में भी है ना। तो ये इस तरीके से इन तीनों का थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट मैंने कर दिया है। सबसे महंगी तार होगी आपकी फाइबर ऑप्टिकल, ठीक है, थोड़ी सी सस्ती कह सकते हो कोएक्साइल, सबसे सस्ती कह सकते हो हमारी ट्विस्टेड, बट यूज़ में हम सबसे ज़्यादा इसी को लेकर के आ रहे होते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें जो हाई क्वालिटी ऑफ डेटा हमारा होता है और ज़्यादा स्पीड से हमारा डेटा ट्रांसफ़र हो पाता है, तो that's why हम इसको यूज़ यहाँ पर करते हैं। तो ये हमारी चीज़ें हो गई, इसके लिए आगे कंपैरिजन दे रखा है मैंने। तो फिर अगली क्लास में वायरलेस के बारे में बात करेंगे। Thank you so much and bye bye, God bless you, and yes do subscribe the channel guys.